हेलो गाइज़, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप IGNOU का assignment online kaise jama कर सकते हैं। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ऑनलाइन किसको जमा करना है, किसको नहीं। इसके लिए मैं चलती हूँ अपने ब्राउज़र पे। तो मैं मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र पे आ चुकी हूँ। हमें एड्रेस बार में ये यूआरएल टाइप करना है। ये यूआरएल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी। गाइस, ये यूआरएल ओपन हो चुका है। ये Google Form का यूआरएल है। यहाँ पे लिखा हुआ है Google Form of IGNOU RC Delhi 1 for assignment submission TEE June 2024। अब मैं आपको बताती हूँ कि online assignment कौन जमा कर सकता है, कौन नहीं। सबसे पहला है कि आप आरसी दिल्ली 1 के स्टूडेंट होने चाहिए। दूसरा यह है कि आपका स्टडी सेंटर कोड इनमें से होना चाहिए, जैसे कि 700, 710, 711 आप देख सकते हैं पूरा। मेरा स्टडी सेंटर 710 है। जब मैं अपना एमपीएस का assignment जमा करने कॉलेज में पहुंची तो टीचर ने बोला कि ये ऑनलाइन जमा करना पड़ेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आपको एक बार कॉलेज में पता कर लेना है assignment online जमा करना है या offline. गाइज़, आपको assignment जमा करने के पहले कुछ खास बातें याद होनी चाहिए कि आपको सारे assignment online अलग-अलग जमा करना होगा। जितने भी सब्जेक्ट के assignment हैं सबका pdf अलग-अलग बनाना होगा। गाइस, जो आप pdf बनाएंगे उसका नेम कुछ इस तरीके से होना चाहिए, enrolment number underscore course code. इसका आप एक एग्जांपल भी दे सकते हैं, जैसे कि one two three four five six seven eight nine zero underscore M S zero one. Guys, मैं आपको मेन मेन चीज़ें बता दे रही हूँ, बाकी सब आप इसमें से पढ़ लीजिएगा। गाइज, जो आप pdf बनाएंगे उसका साइज़ 10 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपको pdf इस तरीके से बनाना है। सबसे पहले आपको फर्स्ट पेज स्कैन करना है pdf के लिए, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी। इसके बाद आपको pdf के लिए स्कैन करना है IGNOU का आईडी कार्ड। इसके बाद आपको assignment का क्वेश्चन पेपर pdf में स्कैन करना है। अंत में आपको स्कैन करना है पूरा आंसर जो आपने अपने हाथों से लिखा है। इन चारों का जो pdf बनेगा उसका साइज़ 10 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना ईमेल एड्रेस लिखना है। उसके नीचे आप फर्स्ट पेज का फॉर्मेट देख सकते हैं।
गाइज, ये आप पूरा फ्रंट पेज देख सकते हैं। फ्रंट पेज डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी। आपको इसका प्रिंट आउट लेके पूरा भरना है और जो pdf बनाएंगे सबसे ऊपर आएगा ये। इसको भरना बहुत ही आसान है, मैं आगे की वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी। नीचे आपको कुछ इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन बता रखे हैं, ये आपको ज़रूर पढ़ना है। पांचवा पॉइंट आपको याद रखना है कि आपको अपना नेम और इनरोलमेंट नंबर हर assignment पे लिखना है नीचे की तरफ। नीचे कंपलसरी सीक्वेंस है assignment सेट का, एक बार मैं आपको इसको फिर से बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने आपको जो फर्स्ट पेज बताया है सबसे पहले वो आएगा, दूसरे पे आएगा IGNOU आईडी कार्ड, तीसरे पे आएगा क्वेश्चन पेपर का प्रिंट आउट, लास्ट में आएगा जो assignment आप, आपने अपने हाथों से लिखा है। गाइस, ये स्पेशल नोट आप देख सकते हैं। पहला है, अलग-अलग कोर्सेज़ के assignment अलग-अलग बार Google Form भर के जमा करने हैं। सभी कोर्सेज़ के assignment एक ही बार में जमा नहीं करने हैं। दूसरा है, एक ही assignment को बार-बार अलग-अलग माध्यम से जमा न करें। assignment केवल इस Google Form से ही जमा करने हैं। यहाँ पे आपको यह सिलेक्ट करना है और नीचे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। गाइज, अब हम नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद आपको अपना नेम एंटर करना है, उसके नीचे आपको एनरोलमेंट नंबर एंटर करना है, उसके बाद आपको अपना स्टडी सेंटर कोड सेलेक्ट करना है। गाइज, मैंने सारी डिटेल्स एंटर कर दी है, अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करती हूँ। गाइज, अब हम फिर से नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, जैसे कि मेरा है मास्टर्स। इसके बाद आपको अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है, जैसे कि मेरा है एमपीएस। इसके बाद आपको कोर्स कोड सेलेक्ट करना है जिसका आप assignment जमा करना चाहते हैं। जैसे मैं अभी अपना पहला assignment जमा करूंगी M P S zero zero one का, तो मैं M P S zero zero one select करती हूँ। गाइज़, आपको ध्यान रहे जो आप यहाँ पे कोर्स कोड सेलेक्ट कर रहे हैं आपको उसी का assignment जमा करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। गाइज़, अब हम फाइनल पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको assignment अपलोड करने का तरीका बता रखा है। यहाँ पे आपको अपलोड सेलेक्ट करने के बाद select file from your device पे क्लिक करना है। आपको गूगल ड्राइव से pdf अपलोड नहीं करना है। गाइज, अब हम अपलोड पे आ चुके हैं। अपलोड करने के लिए ऐड फाइल्स पे क्लिक करना है, तो मैं ऐड फाइल्स पे क्लिक करती हूँ।
pdf upload करने के लिए हमें ब्राउज़ पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे मेरे चारों असाइनमेंट्स का पीडीएफ देख सकते हैं। क्योंकि मैंने कोर्स कोड में M P S zero zero one select किया था तो मुझे M P S zero zero one का ही पीडीएफ अपलोड करना है। तो मैं M P S zero zero one P D F select करती हूँ। आप देख सकते हैं अभी अपलोड हो रहा है। अब अपलोड हो गया है। नीचे यस पे सेलेक्ट करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये इमेज सेलेक्ट करके वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। तो मैं वेरीफाई पे क्लिक करती हूँ। गाइस, आप देख सकते हैं फाइनली हमारा assignment submit हो गया है। assignment submit होने का मैसेज तुरंत आपके ईमेल पे आ जाता है। नेक्स्ट assignment submit करने के लिए आपको सबमिट अनदर रिस्पॉन्स पे क्लिक करना है और आपको पूरा प्रोसेस फिर से दोहराना है। आप ये वीडियो पूरा देखना, आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा।
तो गाइज़ आपने देखा मैंने online assignment submit कर दिया। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching, thank you.